नमस्ते बच्चों, आज हम सब चतुर्थ पाठा का हिंदी अनुवाद जानेंगे, जिसका नाम है क्षमस्व महर्षि। आइए शुरू करते हैं हिंदी अनुवाद। भारते अनेके महापुरुषा अभवन। भारत में बहुत सारे महापुरुष हुए। महर्षि दयानंद तेषु प्रमुख आसीत्। उन सभी महापुरुषों में महर्षि दयानंद बहुत ही प्रमुख थे। तस्मिन् काले तस्, तस्मिन् काले समाजे अनेकाः कुरीतयः प्रचलिताः आसन्। और उनके समय में, यानी स्वामी दयानंद के समय में समाज में क्या था, बहुत सारी बुराइयाँ फैली हुई थी, जैसे कि अंधविश्वास, स्त्री अशिक्षा, बाल विवाह, जाति प्रथा इत्यादि। अर्थात अंधविश्वास, स्त्री अशिक्षा, बाल विवाह और जाति प्रथा उस ज़माने में समाज में बहुत ही व्याप्त था। एताः सर्वाः निवारण, इन सब के निवारण के लिए वे धर्मम च प्रचारयन, और वे धर्म के प्रचार के लिए महर्षि भारते सर्वत्र अभ्रमत। इन सब बुराइयों को ख़त्म करने के लिए और वैदिक धर्म का प्रचार करने के लिए महर्षि पूरे भारत में उन्होंने भ्रमण किया। सत्या असत्यस्य ज्ञानार्थम सह एकम प्रसिद्धम ग्रंथम प्रकाश, सत्यार्थ प्रकाश अपि रचितवान। और सत्य और असत्य के ज्ञान के लिए उन्होंने एक बहुत ही प्रसिद्ध ग्रंथ की रचना की उन्होंने, जिसका नाम है सत्यार्थ प्रकाश। महर्षि दयानंद अतीव क्षमाशील अपि आसीत्। महर्षि दयानंद बहुत ही क्षमाशील थे, यानी सबको क्षमा कर देते थे। महर्षि दयानंद कितने क्षमाशील थे, इस बात को समझने के लिए उनके जीवन का यहाँ पे एक प्रसंग लिया गया है। उस प्रसंग को देख के हम समझते हैं कि महर्षि कितने क्षमाशील थे। एकदा सह काशी नगरे गंगायाः तटे एकस्मिन् कुटीरे शिष्यैः सह अतिष्ठत्। एक बार की बात है, काशी नगर यानी बनारस में गंगा किनारे अपने शिष्यों के साथ एक कुटीर में, एक झोपड़ी में वहाँ पे ठहरे हुए थे। तत्र समीपम एव एकः यात्री अपि अतिष्ठत्, और उनके पास में ही एक यात्री भी वहाँ पे रह रहा था। ईर्ष्या सह यात्री महर्षि कुटीरम आगत्य अकारणम एव महर्षिम दुर्वचनानि वदति स्म। और बिना कारण के ही वह महर्षि के कुटीर के पास में आता था और बिना मतलब के उनको दुर्वचन यानी अनाप शनाप उनको बोलता था। जितेंद्रिय महर्षि महर्षि सर्वं श्रुत्वा शांत चित्तेन एव तिष्ठति स्म। क्योंकि महर्षि क्या थे? जितेंद्रिय थे। जितेंद्रिय क्या होता है? जो अपने इंद्रियों को जीत लेता है जो व्यक्ति, उसे कहते हैं जितेंद्रिय। तो महर्षि उन सब बातों को सुन करके, उन बुरी बातों को सुन करके, उस यात्री के द्वारा जो बात कहे जाते थे उनको सुन करके शांत ही बने रहते थे, कुछ बोलते नहीं थे। सह कदापि न प्रत्युत्तरत, और कभी भी उसका उत्तर नहीं देते थे। शिष्याः क्रुद्धा भवन, और ऐसा देख करके उनके शिष्य क्रोधित होते थे, क्योंकि शिष्यों को बुरा लगता था कि उनके गुरुजी को कोई कुछ कह रहा है और गुरुजी कुछ कहते ही नहीं है। महर्षि तान चिंताम माँ कुरुत तूष्णीम भवता इति अकथयत। और जब उनके शिष्य क्रोधित होते थे तो महर्षि उनको बोलते थे कि चिंता मत करो, शांत रहो।
महर्षि कथयति स्म यत् सः स्वयम् एव एकस्मिन् दिने सरलः भविष्यति। महर्षि ऐसा कहते थे कि एक समय ऐसा आएगा कि यह यात्री बहुत ही सरल हो जाएगा, बदल जाएगा, चिंता मत करो। एकदा एकः जनः प्रचुराणि प्रचुराणि फलानि तत्र आनयत्। एक बार की बात है कि एक व्यक्ति महर्षि के लिए बहुत सारा फल लेकर आया। महर्षि दयानंदः कानिचित् मधुराणि रसयुक्तानि फलानि वस्त्रे बद्धत्वा तस्मै यात्रिणे दातुं स्वशिष्यं प्रेषितवान्। और महर्षि ने क्या किया, उन फलों में से चुन करके रसीले फल, मीठे फल एक कपड़े में बांध करके उस यात्री के पास अपने शिष्य के द्वारा भिजवा दिया। स शिष्य अचिंत्यत, उस शिष्य ने सोचा, सह यात्री तो प्रतिदिनम अत्र आगत्य अकारणम एव कटुवचनानि कथयति। यह यात्री तो प्रतिदिन आकर के यहाँ पे बिना बिना कारण के ही कटु वचन बोलता है। किमर्थम तदा तस्मै एतानि फलानि, उस व्यक्ति के लिए फल क्यों जो है महर्षि भेज रहे हैं। शिष्य से भावम अवगत्य महर्षि अकथयत, शिष्य के भाव को जान करके, शिष्य के मन के बात को जान करके स्वामी जी ने कहा, चिंता मा करो, चिंता मत करो। तस्मै यात्री ने फलानि दत्वा आगच्छ, उस यात्री को फल देकर के वापस आ जाओ। गुरु आज्ञया शिष्य वस्त यात्राणि, गुरु आज्ञया शिष्य यात्रिणः समीपं गत्वा अवदत्। और गुरु की आज्ञा के द्वारा, आज्ञा से शिष्य यात्री के पास गया और बोला, अस्माकं स्वामिना भवतः कृते एतानि फलानि प्रेषितानि, हमारे गुरु ने आपके लिए ये फल भिजवाए हैं, कृपया स्वीकरोतु, कृपया स्वीकार करें। सह असहिष्णु यात्री, असहिष्णु यहाँ पे एक शब्द आया है, इसका मतलब होता है कि जो किसी के बात को बर्दाश्त नहीं करता है, जो असहनशील होता है, उसे कहते हैं असहिष्णु। स असहिष्णु यात्री पुनः दुर्वचनानि अकथयत, उस असहिष्णु यात्री ने फिर से बुरे वचन कह दिए। शिष्य महर्षि उपगत्य सर्वं वर्णितवान, शिष्य महर्षि के पास आकर के सब कुछ जो है बोल दिया, बता दिया कि उस यात्री ने फिर से बुरा कहा है। महर्षि एकम संदेशम दत्वा पुनः शिष्यम तत्र प्रेषितवान। महर्षि ने एक संदेश देते हुए उस शिष्य को फिर से उस यात्री के पास भेज दिया। शिष्य तत्र गत्वा अकथयत, शिष्य वहाँ जाकर के कहा, अस्माकं स्वामी कथयति यत् अमृत वर्षाया भवतः बहुशक्ति नष्टा। अर्थात हमारे स्वामी जी ने कहा है आपको कि आपने जो अमृत वर्षा किया है, आपने जो अमृत बरसाया है, उससे आपकी बहुत सी शक्ति नष्ट हो गई है। पुनः अमृत वर्षायै, फिर से अमृत बरसाने के लिए शक्ति प्राप्तुम, शक्ति की प्राप्ति करने के लिए एतानि मधुरानी रसयुक्तानि फलानि स्वीकरोतु, यानी फिर से आपको शक्ति मिल सके, जिससे कि आप अमृत बरसा सकें, फिर से आप इस फल को ग्रहण करिए और इसको खाइए।
एतत् श्रुत्वा यात्री लज्जितः भूत्वा धावित्वा च महर्षि समीपम् आगत्य पादयोः पतित्वा अकथयत्। ऐसा सुनना था कि उस वह यात्री लज्जित हो गया, दौड़ करके आया और महर्षि के चरणों में गिर करके उसने कहा, क्षमस्व महर्षि क्षमस्व, क्षमा करे महर्षि क्षमा करे, अहम अपराधी अस्मि, मैं अपराधी हूँ, भवान देवः, आप देवता हैं, क्षमस्व क्षमस्व, क्षमा करे क्षमा करे। इदम सर्वं दृष्ट्वा शिष्याः चकिता आसन। और ये सब देख करके शिष्य बहुत चकित थे। चकित इसलिए थे कि महर्षि ने बिना कुछ किए ही, चुपचाप रहकर ही उन्होंने क्या किया कि उस यात्री को सही रास्ते पे ला दिया। अगला है अभ्यास। इस पाठ का अभ्यास है पाठम पठित्वा वदन्तु लिखन्तु च आम अथवा नहीं। पाठ को पढ़ करके आपको बताना है यस और नो। कि महर्षि दयानंद वेद धर्म से प्रचारम अकरोत्? आम, यहाँ पे आम हो जाएगा। कि महर्षि शिष्याः अपि तेन सह अवसन? इसका भी उत्तर आम होगा। कि महर्षि दयानंद क्रोधयति स्म? नहीं, क्योंकि महर्षि ने क्रोध नहीं किया था। कि महर्षि दयानंद मिष्ठान्नम प्रेषितवान? क्या महर्षि ने मिठाई भिजवाया था? नहीं, उन्होंने फल भिजवाए थे। किम अन्ते शिष्याः विस्मिता भवन? क्या अंत में शिष्य आश्चर्यचकित हुए? आम। किम यात्री अन्ते लज्जितः अभवत्? आम। अंत में यात्री लज्जित हो गया ना, तो यहाँ पे हम लिखेंगे आम। अगला प्रश्न है दूसरा, मंजूषायाम प्रदत्तैः अव्यय पदैः रिक्त स्थानानि पूरयन्तु। यहाँ पे अव्यय पद जो है मंजूषा में दिया हुआ है, उससे हमें क्या करना है, खाली स्थान को भरना है। अव्यय जो जहाँ पे आपको सूट होगा वहाँ पे डालना है। जैसे कि महर्षि भारते सर्वत्र अभ्रमत, महर्षि भारत में सब जगह भ्रमण उन्होंने किया। महर्षि दयानंद अतीव क्षमाशील आसीत्। महर्षि दयानंद अतीव मतलब बहुत क्षमाशील थे। एकदा सह काशी नगरे गंगायाः तटे अतिष्ठत्। एकदा माने एक बार, एक बार वह काशी नगर में गंगा किनारे ठहरे हुए थे। तत्र समीपम एव, एव माने ही होता है, तत्समीपम एव उनके पास ही एक यात्री अपि अतिष्ठन, एक यात्री भी ठहरा हुआ था। एकदा एक जन प्रचुराणि फलानि तत्र आने, तत्र मतलब होता है वहाँ। एक बार की बात है, एक यात्री वहाँ, एक आदमी उनके लिए बहुत सारे फल ले कर आया। अगला प्रश्न है तीसरा, मंजूषाया उचितम विपरीत पदम चित्वा लिखन्तु। विपरीत मतलब आपको अपोजिट वर्ड यहाँ पे देना है। सत्यम का उल्टा अपोजिट क्या होता है विपरीत? असत्यम, सहिष्णु असहिष्णु, समीपम दूरम, कटुवचनानि मृदुवचनानि, गत्वा आगत्य। गत्वा का मतलब होता है जा करके, आगत्य आगत्वा का मतलब होता है आ करके। प्रश्न चार, एतेषां प्रश्नानाम् उत्तराणि एक पदेन वदन्तु लिखन्तु च। इन प्रश्न का उत्तर आपको एक पद में देना है। महर्षि दयानंदः कस्याः तटे अतिष्ठत्? तो गंगायाः तटे।
अन्यस्मिन् कुटीरे कः वसति स्म? यात्री। अपराधी कः अस्ति? आसीत्? यात्री। फलानि कीदृशानि आसन्? मधुराणि। दयानन्दः फलानि कस्मिन् बध्नाति? यानी वस्त्रे। किसमें बांधा फल को? तो वस्त्र में। शिष्यः तत्र गत्वा अकथयत्। शिष्य ने वहाँ जाके कहा, अत्र अव्ययपदम किम? इस वाक्य में अव्यय पद क्या है? तो आपको पता है तत्र। तत्र एक ऐसा पद है जिसके रूप नहीं चलते हैं, तो ये आपको अव्यय पद है। अगला प्रश्न है पांचवा, एतेषां प्रश्नानाम् उत्तराणि पूर्ण वाक्येन वदन्तु लिखन्तु च। पूरे वाक्य में देना है इसके उत्तर। प्रश्न है, महर्षि दयानंद से काले काः कुरीतयः व्याप्ताः आसन्? यानी महर्षि दयानंद के समय में कौन कौन सी बुराइयाँ व्याप्त थी? तो आप उत्तर ऐसे लिख सकते हैं, महर्षि दयानंद दयानंद से काले अंधविश्वासः, स्त्री अशिक्षा, बाल विवाह, जाति प्रथा इत्यादयः कुरीतयः व्याप्ताः आसन्। प्रश्न दूसरा, महर्षि दयानंदः किमर्थं भारते सर्वत्र अभ्रमत्? इसका उत्तर होगा, महर्षि दयानंदः सर्वाः कुरीतयः निवारयन्, यानी सभी कुरीतियों के निवारण के लिए, खत्म करने के लिए, वेद धर्मम च प्रचारेण, वेद धर्म के प्रचार के लिए भारतीय सर्वत्र अभ्रमत, भारत में सर्वत्र भ्रमण किया। तीसरा, महर्षि शिष्येभ्यः सदैव किं वदति स्म? महर्षि हमेशा अपने शिष्यों से क्या कहते रहते थे? तो उत्तर होगा, महर्षि शिष्येभ्यः सदैव चिंता मा कुरुत तूष्णीं भवत इति वदति स्म। यानी क्या कहते थे कि चिंता मत करो, शांत रहो। चौथा प्रश्न, जितेंद्रिय महर्षि किम करोति स्म? उत्तर होगा, जितेंद्रिय महर्षि सर्वं श्रुत्वा शांत चित्तेन एव तिष्ठति स्म। पांचवा प्रश्न, लज्जितः यात्री किम अकथयत्? तो यहाँ पे उत्तर होगा, लज्जितः यात्री अकथयत् क्षमस्व महर्षि क्षमस्व, क्षमा करें क्षमा करें, अहम अपराधी अस्मि, मैं अपराधी हूँ, भगवान देव क्षमस्व क्षमस्व, आप देवता हैं, क्षमा करें क्षमा करें। छठा प्रश्न, शिष्याः क्रुद्धा अभवन, अत्र अभवन इति क्रियापदस्य कर्तृपदं किम? यहाँ पे एक वाक्य है, शिष्याः क्रुद्धा अभवन, शिष्य क्रोधित हुए। इस वाक्य में अभवन, अभवन क्या है? क्रियापद है। इसका कर्तृपद क्या है? तो कर्तृपद कैसे पता लगाते हैं? मतलब ये जो कार्य होता है, क्रिया जो करता है वही कर्ता कहलाता है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा? शिष्याः, शिष्याः जो कर्ता पद है तो इसको हम लिख लेंगे। अगला प्रश्न छठा, स्थूल पदम आधारित प्रश्न निर्माणम कुर्वन्तु। स्थूल पद के आधार पर हमें प्रश्न निर्माण करना है। पहला है, महर्षि दयानंद काशी नगरे अतिष्ठत। तो काशी नगर में प्रश्न बनाना है तो हो जाएगा महर्षि दयानंद कुत्र अतिष्ठत। दूसरा, यात्री महर्षि कुटीरस्य समीपम आगच्छत्। यात्री कस्य कुटीरस्य समीपम आगच्छत् हो जाएगा। तीसरा, दुर्वचनानि श्रुत्वा अपि महर्षि तूष्णीम अतिष्ठत्। तो दुर्वचनानि की जगह पर प्रश्न बनाएंगे तो हो जाएगा कानि श्रुत्वा अपि महर्षि तूष्णीम अतिष्ठत्। चौथा, महर्षि दयानंद प्रचुर फलानि अयच्छत, तो यहाँ पे हो जाएगा कह, महर्षि दयानंद की जगह पे कह प्रचुर प्रचुर फलानि अयच्छन। पांचवा महर्षि भारते अभ्रमत, महर्षि कुत्र अभ्रमत। और छठा शिष्याः विस्मिता अभवन, शिष्याः की जगह प्रश्न बनाना है तो के विस्मिता अभवन, ऐसा कर लेंगे। अगला प्रश्न है सातवां, इसमें क्या करना होता है, क्रम से लिखना होता है। आपको पता है कि ये जो सभी वाक्य हैं ये क्रम से लिखे हुए नहीं हैं, ठीक है। आपको कहानी के माध्यम से जो कथा वस्तु है उसके आधार पे आपको इनको क्रम से, इन घटनाओं को क्रम से लिखना होता है, जो आप इस प्रकार से लिख सकते हैं। पहले में ये हो जाएगा, दूसरे में ये, तीसरा, चौथा और पांचवा, इस प्रकार से आप क्रम से लिख सकते हैं। पाठ के अंत में व्याकरण कार्यम शतृ प्रत्यय। शतृ प्रत्यय से आपको यहाँ पे वाक्य बनाना है। विद्यालय गच्छन बालकः मातरम नमति, गच्छन में शतृ प्रत्यय है, आपको अलग करना है, गम जोर शतृ हो जाएगा। दूसरा, कक्षायाम पठन्तः छात्राः कोलाहलं न कुर्युः, तो पठन है तो पठ शतृ। पुत्र स्मृशत माता पत्रम लिखति, क्या हो जाएगा, स्मरंती। उद्याने क्रीडन्ते कन्याः प्रसन्ना भवन्ति, क्रीड क्षत्रिय हो जाएगा। नृत्यम दृश्य जोर शत जनाः करतल ध्वनि कुर्वन्ति पश्यन्तः। अगला है मार्गे चल शत बालकः इतः तथा न पश्यति, तो चलन। यहाँ पे है क्री क्षत्रिय हो जाएगा, कुर्वन्ति का क्री क्षत्रिय। आगम शत आगच्छन्त्य सुंदरम चित्रम पश्यन्तौ, पश्यंत का है दृश्य क्षत्रिय हो जाएगा, बालिका नृत्य क्षत्रिय है तो नृत्यंती हो जाएगा। धातु रूप रूपाणाम प्रयोग, धातु रूप का प्रयोग करना है। अभ्यास, अधोलिखित वाक्यानि उचित धातु रूपैः पूरयन्तु। यहाँ पे उचित धातु रूप से आपको पूरा करना है। तीन वहाँ पे धातु रूप दिए गए हैं, तीन शब्द हैं, आपको एक वचन, द्विवचन, बहुवचन देख करके आपको इनको जो है पूरा करना है। जैसे कि शिष्य गुरुम सेवते, यहाँ पे एक वचन है। त्वं पुनः पुनः पाठम पठे है, वयम अत्र एव स्थास्यामः, जनाः परिश्रमेण सफलता लभन्ते, यहाँ पे बहुवचन है तो लभन्ते हो गया। एतानि फलानि बालेभ्यः रोचिष्यन्ते, यहाँ भी बहुवचन है। छात्राः पाठम स्मरन्तु, यहाँ भी बहुवचन है। आवाम प्रातः उत्थाय उद्यानम अगच्छाव, यहाँ द्विवचन है। रामस्य द्वौ पुत्रौ आस्ताम, यहाँ भी द्विवचन है। भवने एका वाटिका शोभते, यहाँ पे एक वचन है और सप्तमी विभक्ति है तो शोभते हो गया। श्रृगाला मूषकान अपश्यत, श्रृगाल मूषों को जो है चूहों को देखता है। इस प्रकार से यह पाठ जो है खत्म होता है। फिर अगले वीडियो में फिर आपसे मिलेंगे। धन्यवाद।